मैक्सिमम हाइट के आधे पर पहुंचता है अगर मैं एक बॉल को यहां से फेकता हूं तो अगर मैं बॉल यहां से फेकता हूं तो यह जो है maximum height h है और maximum height का आधा h by 2 है और यहाँ पर उसकी speed 10 meter per second है आधे पर समझना जब half हाफ हुआ है यहाँ पर यहाँ पर उसकी speed 10 meter per second है और यह highest point है तो यहाँ पर velocity 0 हो जाएए, speed 0 हो गया होगा काता how high ball rise, कितना height rise किया होगा, तो h कैसे निकाला जाए याद देखो, h निकालने का असाम तरीका यह है, कि यहाँ से लेके यहाँ से लेके यहाँ तक यह जो h by 2 है, h by 2 के लिए third equation आमोसन लगा दिया जाए तो third equation आमोसन b square minus u square equal to 2 as लगा दिया जाए, तीक है, अब यह आपको सोचना पड़ेगा, ठीक है तो final highest point पे 0 और initial 10 का square, उपर direction positive ले लिया हूँ, तो नीचे minus 10 और displacement h by 2 हो गया तो 2 ने 2 को ठीक है, और 1 10 ने 1 10 को, तो जो height आजाएगा वो 10 meter आजाएगा, ठीक है जो height आजाएगा, वो 10 meter positive positive आजाएगा, यहाँ से ऊपर क्योंकि ऊपर हम ले लिये थे next